तो बहएं कैसे हो आप लोग उमेद करते हूं याँ आप सभी लोग बढ़िया होगे तो दोस्तो जब भी हम लोग रात कू लेने के लिए जाते हो तो ऐसी कंडिशन में बहुत बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं जो के ठक्कीय वगे रहा कины उज़ करते हैं तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे भी लोगों से एकी रिक्वेश्ट अगर आप लोगों ने अभी तक मैं इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो साथ जार बैल एकन बटन को प्रेस कर लो ताकि मैं जैसे वीडियो डालू नोटिफिकेशन मिले आप लोगों सबसे पहले तो दोस्तो जारब कहती ना करते हो करते हैं शुरू हेलो वट्सब्सक्राइब मैं नाम है दिक्वी और आप देख रहे हो माइड गेम चैनल तो शुरू करें चलो बई जाने के लिए जाते हैं तो ऐसी कंडिशन में लोग तकय बगेर का यूज बहुत ज़्यादा करते हैं अगर दोस्तो आप लोग तकय करते हो तो ऐसी कंडिशन में आप लोगो ध्यानी रखना चाहिए कि तक्या जो रहता है वो बिल्कुली साफ सुथरा होना चाहिए अगर मान लोग गंदा संदा या फिर आप लोग काफी दिनों से एक ही तक्या यूज कर दें तो उस टाइम पर होता क्या है कि तक्या थोड़ा उंचा रहता ह और आपका फेस वगएर उसी पर रखा रहता है अगर तक्या के उपर जो धूलकण रहते हैं वह बहुत ही असानी के साथ में आपकी स्किन के जो रोम छिद्र होते हैं उन्हें फर उसके बाद में रियक्शन सोना शुरू हो जाता है आपकी स्किन में और फिर रिजल्ट में आप लोगो कील मुहा से मिल जाते हैं जिसको फिर आगे चल करके आप लोगो अपना चेहरा वगयरा दिखाने में भी काफी ज्यादा शरम आती और काफी जादा दिक्कतों का सामना करना पड़ जाता है अभी यहां पर दूसरी दिक्कत आते हैं दोस्तों गर्दन वगयरा स लगा आप लोगों की स्टेश में चले जाते हो तो जब भी आप लोग इस रेम की स्टेज में जाते हो तो संधिस्टों पर थि जाते हैं और फिर नसों पर बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ जाना यह साई चीजे नौर्मल सी बात है और जब भी आप लोगों की नींद वगरा खुलती है तो ऐसी कंडिशन में आप लोगों की गर्दन में बहुत ज्यादा दर्द वगरा महसूस होता है और कईके बार तो नस वगरा चड़ जाती ह में हम लोग बोलते हैं तो इसकी वज़े से यह भी प्रॉब्लम हो जाती है अब इसके बाद में आती है दोस्तों जो दिक्कत नीन साही डंग से पूरी ना होना तो दोस्तों काफी सारे लोग तक्या वगरा यूज करते हो और वो लोग कंफर्टेबल महसूस करते हैं तक्य करते हैं तो वो आपके कमफर्टको रहता नहीं है इसे रहता है दोस्तों जो हमाईड के हड्डी होती हुआ सई ॉप पर फिर ठाव ड़ा हो एक सूस करते है ऐसी कंडिशन में हम लोग को बॉडी में इनी जो फुल एक्टिविटी आनी चाहिए वो सारी सीज़े नहीं आती है तो इनी तकिये वगेरे का यूज अगर आप लोग करते हो तो आप लोग थकावट वगेरे की दिक्कत हो सकती है अब दोस्तो इसके बाद में आती है सर्वाइकल की प्रॉब्लम आजकर दोस्तो ये सर्वाइकल वाली दिक्कत बहुत जादा बढ़ती चली जा रहिए इस कंडिशन में होता क्या है कि आप लोग गर्दन की जो हंटी होती है उनके किनारी बढ़ जाती है जिससे कि आप लोगों की नसो अगेरा पे काफी ज़्यादा effect पड़ता हो उन future में फिर आप लोगों को गर्दन के movement में या फिर गर्दन हिलाने में दरोज़र करने में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है तो इसके लिए आप लोगों यही चीज़ है दोस्तों कि आप लोग तक्ये का यूज करना बिल्कुली बंद करते हो क्योंकि तक्ये को सबसे बड़ा जिम्मेदार माना जाता है इन चीजों के लिए अगर आप लोग तक्ये का यूज करते हो तो इन future में आप लोग सर्वाइक अपकी बॉड़्ी बिल्कुल एकदम से पैरलाइसिस होती हो आपकी जो गरदन रहती हो उसका पूरा प्रेशर तक्ये के उपर रहता है तो आपकी नसे जो भी जिन पर ब्लॉक कर जाता है या श्ट्रेस आता है तो उन पर इतने ज़गा प्रेशर आ जाता है कि आप लोग जैसे ही उठते हो यानि बार-बार आप लोग को आपकी बॉड़ी वगएरा इंडिकेट करके उठा देती है जब भी आप लोग डिप स्लीप में चले जाते हो तो वहाँ पे से जब भी आप लोग उठते हो तो आपकी नीद वगएर तूट जाती हो टकिय को आप लोग महसूस कर सकते हो कि हाँ भी हम लोग इसके साथ में कमफर टेवल हैं बट रेयल्टी यह रहती है दूस्तो के टकिया लगा कर अगर आप लोग सो दिये तो ऐसी कंडिशन में आप लोग दिक्कत ही होती है आप लोग बिना तक है कि अगर सोना शुरू करते होगे मैं मानता हूँ 10-15 दिन या फिर महीने भर आप लोगो दिक्कत वगयरा हो सकती है मगर अगर आप लोग उसके बाद में इन चीजों को यनी एकदम से छोड़ देते हो तो आपकी लाइफ में यहीं काफी जादा मीरिकली फाइदे आप लोगो देखने को मिल जाएंगे आप लोगो नीद अच्छे से पूरी होगी और आपकी बोड़ी जो रहती है वो फुली क्ष़एंगे एक्तिवेट आप लोगो मिल जाएगी तो दोस्तों मित करता हूँ इस वीडियो से आप लोगो कुछ नगी बटनों प्राइस कर लो ताकि मैं जैसे वीडियो डालू नोटिफिशन मिले आप लोग सबसे पहले तो दोस्तो ज़्यादा बगते निया करते हुए करते हैं खतम तो बस दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू वेरी मच करते हैं